तो गदर टू ने नॉन वीकेंड डेज़ पर भी गदर मचा रखा है। मूवी ने 30 करोड़ का भारी भरकम कारोबार किया है। 100 करोड़ और नियरली 80 करोड़ का इसका बजट है, जो तीन दिन में इस मूवी ने कवर कर लिया था और 50 करोड़ तो इस मूवी ने इंडिपेंडेंस डे के दिन हिट किया था। मूवी अब तक टोटल 200 करोड़ से ऊपर कमा चुकी है और कई लोग कह रहे हैं कि ये पठान को भी पीछे छोड़ सकती है बिकॉज़ इस मूवी की और अभी टक्कर में कोई मूवी नहीं दिख रही है। और आगे भी आने वाले टाइम पर भी कोई बड़ी मूवी चलती हुई नहीं दिखाई दे रही है, ना ही किसी की रिलीज़ डेट अभी पास है। तो ये मूवी एक लॉन्ग रन में बहुत ही अच्छी चलेगी सिनेमाज में। वहीं ओ एम जी टू जो कि इसके साथ के साथ रिलीज़ हुई थी, वो भी अपना कारोबार अच्छा कर रही है। मूवी दिन हर रोज़ सात से आठ करोड़ रुपए कमा रही है नॉर्मल डेज़ में, वीकेंड्स में वो मूवी दस करोड़ के ऊपर चली जा रही है। वहीं गदर नॉर्मल डेज़ में तीस करोड़ के लगभग कारोबार कर रही है और वीकेंड में चालीस से पैंतालीस करोड़ तक चली जा रही है। वहीं Sunny Deol अलग अलग जगह पर इवेंट्स कर रहे हैं। बीच में कंट्रोवर्सी भी आई थी जहां पर एक किन्नर समाज के लोग थे जो कि उनके साथ सेल्फी खिंचाना चाहते थे। वहीं Sunny Deol उस बात से थोड़ा खफा थे और उनसे सेल्फी लेने से मना कर रहे थे। और उनकी एक एयरपोर्ट वाली वीडियो भी वायरल हुई थी। एक लड़का उनके साथ सेल्फी ले रहा था और वो अच्छे से क्लिक नहीं कर पा रहा था सेल्फी, तो Sunny Deol अपना आपा खो बैठते हैं और गुस्से से कहते हैं कि जल्दी करना। खैर, गदर टू ब्लॉकबस्टर है, मगर एक एक्टर को अपने ग्राउंड रूट्स नहीं भूलने चाहिए, क्योंकि वो खुद एक एमपी है, एक पॉलिटिशियन है, तो पॉलिटिक्स में भी उनका गलत मैसेज जा सकता है।